Hello students, welcome to MKH. मैं रूबी सिंगाटिया और आज हम करने वाले हैं आपकी क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर फिफ्टींथ प्रायिकता। प्रायिकता जो चैप्टर है ना स्टूडेंट्स, यकीन मानिएगा बहुत ही इंटरेस्टिंग सा और बहुत ही मज़ेदार सा चैप्टर है। और इस चैप्टर की खास बात क्या है कि जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, लगभग ऐसे स्टूडेंट्स जो ऐसे चांसेस लेकर के चलते हैं भी हमारे तो अगर 33 नंबर आ गए ना मैथमेटिक्स के अंदर तो भी हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। तो वो स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो भी प्रायिकता को करके जाते हैं। और हमें तो अपने सपने जो कि बहुत ही बड़े हैं उन सपनों को पूरा करना है, तो उसमें तो प्रायिकता वाला चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। तो ये जो चैप्टर है ना फिफ्टींथ चैप्टर, बेसिकली जब आप क्लास टेंथ का जो सिलेबस है मैथ्स का वो कंप्लीट कर लोगे और लास्ट में जब आप सेकेंड टाइम रिवीजन कर रहे होगे ना, तब ये जो चैप्टर है ना प्रायिकता, ये आपका फेवरेट चैप्टर होगा। सचमुच में सभी स्टूडेंट्स का होता है, चाहे कितना भी वीक हो, कितना भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो, सबका फेवरेट चैप्टर प्रायिकता होता है। क्यों होता है, इसका भी एक कारण है, क्योंकि इसके अंदर जितने भी देखिएगा, जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पर पढ़ते हैं सभी के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही फॉर्मूला यूज़ होता है। बाकी हमारी बेसिक नॉलेज यूज़ होती है, जैसे सिक्के उछालना, पासा फेंकना और, और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि प्रायिकता हम फाइंड करते हैं जिनमें जैसे ताश के पत्ते हो गए, ताश की गड्डी हो गई। तो ये सारी चीज़ें हमने हमारी जो आम ज़िंदगी है, क्योंकि हम बच्चे हैं, हमारा जो बचपन है वो अभी बीत रहा है, तो इस टाइम में हम क्या करते हैं, गेम्स खेलते हैं और उसके अंदर टॉस वगैरह हम करते हैं, ठीक है। तो प्रायिकता बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है। चलिए फिर हमारे चैप्टर पर आते हैं और चैप्टर को शुरू करते हैं। देखिएगा इसके अंदर टोटल हमारे पास 25 क्वेश्चन है। हमारी जो प्रश्नावली है 15.1, उसके अंदर हमारे पास 25 क्वेश्चन है। और उन 25 क्वेश्चंस को करने से पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें जो है वो यहाँ पर तैयार करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है युद्ध की तैयारी हमेशा युद्ध से पहले होती है। युद्ध के अंदर जाके तो बस युद्ध लड़ा जाता है, तो ऐसा ही हम यहाँ पर करने वाले हैं। हमारा पढ़ने का तरीका एकदम डिफरेंट रहने वाला है। नाइन्थ क्लास के अंदर जो किया सो किया, लेकिन टेंथ क्लास के अंदर आप हो गए हो तो अब अपनी कमर कस लीजिए, क्योंकि अब हम क्या करने वाले हैं, पूरा युद्ध जो हमने लड़ना है टेंथ क्लास के अंदर। क्योंकि पहले तो क्या होता है कि आजकल जो स्कीम चल रही है कि बिना एग्ज़ाम के ही क्या हो जाते हैं, हम पास हो जाते हैं ना, लेकिन टेंथ क्लास के अंदर ऐसा होने नहीं वाला है, एग्ज़ाम तो हमें देना पड़ेगा। तो ये 25 क्वेश्चन प्लस कुछ एक इसके क्या रहने वाले हैं, एग्जाम्पल रहने वाले हैं। तो 25 क्वेश्चन और एग्जाम्पल को करने से पहले हम तैयारी करते हैं। देखिएगा प्रायिकता के अंदर क्या होता है कि कोई ना कोई घटना घटित होती है। घटना घटित होने का मतलब क्या है कि सिंपल सी बात है, अगर कोई चीज़ होती है, कोई इवेंट होता है, अगर उसका कुछ ना कुछ परिणाम निकलता है तो ही वो घटना मानी जाएगी, अदरवाइज वो घटना नहीं मानी जाएगी। ठीक है कि घटना वो चीज़ होती है जिसके अंदर कुछ ना कुछ परिणाम निकलता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अपने क्या करते हैं, एक सिक्का उछालते हैं। अपनों ने क्या उछाल दिया, एक सिक्का उछाला। अब सिक्का उछाला तो क्या आएगा, हेड और टेल आएगा, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। लेकिन कुछ बच्चे क्या कहेंगे कि हो सकता है सिक्का खड़ा रह जाए। तो अब देखिएगा, आपने बचपन में टॉस किया होगा, जब आप टॉस करते हो तो क्या आता है, या तो हेड आता है या तो टेल। लेकिन जब सिक्का खड़ा हो जाता है तो क्या आप मान लेते हो कि टॉस हो गया? नहीं, आप क्या मानते हो, जब सिक्का खड़ा हो जाता है, क्योंकि कुछ बच्चे कहेंगे कि जरूरी थोड़ी है हेड आ जाए, जरूरी थोड़ी है टेल आ जाए, कई बार सिक्का खड़ा भी तो आ सकता है, तो कोई बात नहीं, सिक्का खड़ा हो गया तो आप क्या करोगे, आप दोबारा टॉस करोगे, यानी वो घटना मानी ही नहीं जाएगी, ठीक है। तो इसके अंदर दो ही परिणाम होते हैं, जब सिक्का उछाला जाता है दो परिणाम निकले, या तो हेड या तो टेल। राम और श्याम खेल रहे हैं, बैटिंग कौन सी टीम करेगी, हेड वाली टीम या टेल वाली टीम, तो हेड टेल आ जाता है तो उसे डिसाइड हो जाता है। ये चीज़ हमारे को पता चल गया कि अगर कोई घटना घटित होती है तो वो घटना कब मानी जाएगी, जब उसके फिक्स परिणाम निकलते हैं कि या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, ठीक है। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई, ठीक है। तो वो घटना तो हमारी कैंसिल हो गई ना। आज के बाद कभी किसी टीचर से मत पूछना कि सिक्का उछाला और सिक्का खड़ा रह गया तो क्या करेंगे, तो वो घटना ही नहीं मानी जाएगी, दोबारा सिक्का उछालना पड़ेगा। परिणाम सिर्फ दो होंगे, एक तो हेड आएगा और एक टेल आएगा। तो यहाँ पर हम कई सारी घटनाओं का जो है जिक्र करने वाले हैं, कई सारी घटनाओं का डिस्कशन करने वाले हैं कि कौन सी घटना घटित होगी तब कौन-कौन से परिणाम आएंगे, क्योंकि जब हमारे पास परिणाम आएंगे तभी तो हम उन परिणामों की प्रायिकता, संभावना देखेंगे। प्रायिकता पर हम बाद में आएंगे, पहले तो ये देखते हैं कि जब कोई घटना घटित होती है तो क्या-क्या परिणाम निकलते हैं। तो चलिए सबसे पहले सिक्के से ही शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज़ कि जब आपने सिक्का उछाला, और सिक्के कितने उछाले देखिएगा, जब आपने एक सिक्का उछाला, जब आपने एक सिक्का उछाला तो इसके दो ही परिणाम आते हैं, या तो हेड आता है या तो टेल आता है, यानी या तो चित्त आता है या तो पट आता है, ठीक है। चित्त और पट को इंग्लिश में क्या कहते हैं, हेड और टेल कहते हैं, तो इसलिए अपने एच और टी से दिखा रहे हैं, ये बेसिक नॉलेज हमें है, ठीक है। दूसरी बात, ऐसे मान लिया जाए कि दो सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं, अगर दूसरा परिणाम मान लें भी दो सिक्के एक साथ उछाले जा रहे हैं तो दो परिणाम आएंगे, ठीक है। दो परिणाम यानी अपने संभावनाएं बना रहे हैं, परिणाम देखते हैं कितने आएंगे। तो देखिएगा दो सिक्के उछालें तो हो सकता है कि पहले सिक्के में हेड आ जाए और हो सकता है कि दूसरे पहले सिक्के में टेल आ जाए, ठीक है। अब पहले सिक्के में जब हेड आ गया तो दूसरे सिक्के में टेल भी आ सकता है और हेड के साथ हेड भी आ सकता है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्या परिणाम बन सकता है, पहले सिक्के में टेल आ गया तो दूसरे में टेल भी आ सकता है और दूसरे में हेड भी आ सकता है। तो यहाँ पर चार परिणाम हो गए, कौन कौन से दोबारा देखते हैं। देखिएगा जब अपनों ने सिक्के उछाले, देखिएगा दो सिक्कों वाला कंडीशन लेते हैं, जब अपनों ने दो सिक्के उछाले हैं, दो सिक्के उछाले तो हो सकता है दोनों में हेड हेड आ जाए, दोनों में हो सकता है टेल टेल आ जाए, हो सकता है हेड और टेल आ जाए, हो सकता है टेल और हेड आ जाए। यानी कि पहले सिक्के में हेड दूसरे में टेल, पहले में टेल दूसरे में हेड, दोनों में टेल दोनों में हेड, तो ये चार परिणाम यहाँ पर बनते हैं। अब इससे भी नेक्स्ट स्टेप पर वो जा सकता है कि अगर हमारे तीन सिक्के आ गए तो क्वेश्चन कैसे आएगा, क्या फॉर्मूला है, कैसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बिल्कुल भी टेंशन मत लो, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जैसे पढ़ाया जा रहा है, मैंने आपको कहा ना एकदम अलग सा तरीका है, हटके तरीका है, क्योंकि हम युद्ध लड़ने से पहले क्या करेंगे, युद्ध की तैयारी करेंगे, ठीक है, तभी हम जो है अच्छे से जा करके उन क्वेश्चंस को कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए अगर हमने तीन सिक्के ले लिए, तीन सिक्के ले लिए तो इसके क्या-क्या परिणाम बनेंगे, ठीक है, ये कैसे हम निर्धारित करेंगे। तो देखिएगा इसके लिए एक फॉर्मूला दिमाग में रखना होता है सिक्कों के लिए। सिक्कों के लिए एक फॉर्मूला होता है दो की पावर एन। एन का मतलब होता है जितनी बार उछाला गया है, यानी आपको ये पता चल जाए भी कितने परिणाम आएंगे। दो की घात एन परिणाम आते हैं। एन का मतलब क्या है, सिक्के कितनी बार उछाले गए। जब सिक्का एक बार उछाला गया तो दो की पावर एक कर दो, दो की पावर एक का मतलब दो ही आ जाएगा। तो आपने देख लिया यहाँ पे दो परिणाम आ रहे हैं। अगर सिक्के हमने दो बार उछाले तो एन का मान कितना, दो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो की स्क्वायर चार। इसका मतलब चार परिणाम आएंगे। ये दो, देखो एक दो तीन चार, तो चार परिणाम हमारे आ रहे हैं। उसके बाद जब सिक्के को तीन बार उछाला गया या तीन सिक्के उछाले गए, देखिएगा सिंपल है, तीन सिक्के उछालो या एक सिक्के को तीन बार उछालो, एक ही बात है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, एन का मान तीन रख दो, दो की घात तीन कितनी आती है, तो हमें पता है आठ आती है, आठ आती है, इसका मतलब यहाँ पे आठ परिणाम निकलेंगे, और आठ परिणाम निकलेंगे तो आठ परिणाम बनाने सचमुच में बहुत हार्ड है स्टूडेंट्स। सो इसके लिए भी आपके पास एक ट्रिक होनी चाहिए। कैसे ट्रिक, देखो ट्रिक जैसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर क्या करना है, बस आपने सिंपली एक लिखने का तरीका देख लेना है। बस आपने क्या करना है, पहले तीनों को हेड और तीनों में टेल, यानी ऐसे मान लिया कि तीनों सिक्कों में हेड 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 आ सकता है या तो टेल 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 आ सकता है। उसके बाद देखो आपको क्या करना है, यहाँ पे जब हेड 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 है तो पहले क्या करो, एक नंबर पे टेल रख दो, उसके बाद दो नंबर पे टेल रख देना और उसके बाद तीन नंबर पे टेल रख देना, तीन परिणाम आपके बन जाएंगे। देखो कैसे, पहले हमने एक नंबर पे टेल रख दिया, फिर हमने देखिएगा पहले पे हेड ही है, दूसरे पे टेल रख दिया और फिर हमने क्या कर दिया, तीसरे पे टेल रख दिया। तो ये देखो हमारे चार परिणाम आ गए। वैसे ही चार परिणाम यहाँ बनेंगे, यहाँ तीनों टेल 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 है। तो आपको क्या करना है, आपको एक नंबर पे हेड रखना है पहला स्टेप, दूसरे में दो नंबर पे हेड, तीसरे में तीन नंबर पे हेड। तो ये लीजिए, ये दूसरे नंबर पे हेड रख दिया और ये आपने तीसरे नंबर पे हेड रख दिया। तो ये देखो चार परिणाम ये और चार परिणाम ये, प्लस कर दो, टोटल कितने हो गए आठ। इन आठों परिणामों के अलावा कोई परिणाम और आ ही नहीं सकता। दुनिया में तीन सिक्के जब भी उछालोगे इन आठों परिणामों के अलावा कोई आ ही नहीं सकता। आप बना के दिखा दो, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। एक सिक्का उछाला, दो सिक्का उछाला, तीन सिक्के उछाले, क्या क्या परिणाम आपके पास आएंगे वो आपको पता चल गया। तो फटाफट साथ के साथ नोट कर रहे हो ना, साथ के साथ नोट जरूर करते रहना। तो देखिएगा मेरे हाथ में मार्कर है और क्या है, डस्टर। तो वैसे ही आपके हाथ में क्या होना चाहिए, पेन और कॉपी होनी चाहिए। तो फटाफट उठाओ पेन और कॉपी, फटाफट से नोट कर लो इसको, ठीक है। तो अब देखिएगा, अब चलते हैं अपने आगे। ये तो बात हो गई सिक्के की, सिक्के उछालेंगे क्या परिणाम आएंगे ये हमें पता चल गया है, ठीक है। अब यहीं पर सिक्कों के ही क्वेश्चंस में और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं, लेकिन चलो वो हम बाद में जैसे जैसे क्वेश्चंस आएंगे वहाँ डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा अब बात करते हैं हम किसकी, पासे की। पासे का मतलब आप जानते हो ना, पासा, पासे का मतलब होता है डाइस। बेसिकली अगर देखा जाए तो जो अपने लूडो खेलते हैं, लूडो के अंदर जो होता है ना रेड कलर का या ब्लैक कलर का, उसके अंदर वाइट डॉट होते हैं, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, और लक बाय चांस हो जाता है जब छः नंबर आ जाए और हमारी गुट्टी खुल जाती है। तो वही होता है पासा। तो पासे के अंदर जब भी आप पासा फेंकते हो तो क्या क्या परिणाम आ सकते हैं। पासा फेंका, हो सकता है कि संख्या एक आ जाए, हो सकता है दो आ जाए, तीन आ जाए, चार आ जाए, पाँच आ जाए और छः आ जाए। यही तो संख्याएं आ सकती हैं, ना तो एक से कम आ सकता है और ना ही छः से ज़्यादा आ सकता है, यही संख्याएं हमारी आ सकती हैं, ठीक है। तो जब पासा फेंका, सिंपल आपको कहा भी पासा फेंका कितने परिणाम आएंगे, आपने कहा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः परिणाम आएंगे। उसके बाद वो कहता है कि कितने सम परिणाम आएंगे या सम संख्या आने के कौन कौन से परिणाम होंगे। तो देखो अगर आपने पासा फेंका है तो कौन कौन सी सम संख्याएं, यानी इनमें से सम संख्याएं कौन सी है, तो आप कह दोगे सम संख्या का मतलब आप जानते हो ना, जिनका दो से भाग जाता है, दो, चार और छः। उसके बाद अगर वो कह दे कि विषम संख्या आ जाए, उसने कह दिया कि विषम संख्या आ जाए, ऐसे परिणाम कितने बनेंगे, तो विषम संख्या एक आ सकती है, तीन आ सकती है और पाँच आ सकती है। अब ये चीज़ हमें सोच आ, सोचने को मजबूर नहीं करती है, क्योंकि ये तो हमें पता है सम संख्या दो, चार और छः, विषम संख्या एक, तीन और पाँच है, कोई बात नहीं, आंख बंद करके बता देंगे। लेकिन क्वेश्चन वाला हमें क्या करता है, क्वेश्चन वाला हमें कंफ्यूज करने के लिए कहता है कि कोई अभाज्य संख्या आ जाए। और जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना, जब ये क्वेश्चन आता है पचास परसेंट स्टूडेंट इस क्वेश्चन को पढ़ते ही छोड़ देते हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि अभाज्य संख्या क्या होती है।
पचास परसेंट स्टूडेंट्स तो देखते ही छोड़ देते हैं और बाकी के 50 परसेंट स्टूडेंट्स बचते हैं, उसमें से 40 परसेंट इसको गलत करे आते हैं। क्यों गलत करे आते हैं? क्योंकि अभाज्य संख्या की परिभाषा जो होती है वो हमने आधी पढ़ी हुई होती है। अभाज्य संख्या का मतलब क्या होता है? यानी ऐसी संख्या जो खुद के और एक के अलावा किसी से भी भाग नहीं जाती। अब देखा जाए कि परिणाम तो इतने ही आने वाले हैं, इनमें से अभाज्य संख्या देखो जो खुद से और किसी दूसरी संख्या से सॉरी खुद से और एक से ही भाग जाए, किसी दूसरी संख्या से भाग ना जाए, ठीक है। तो देखिए एक जो होता है, अगर देखा जाए एक जो होता है वो किसी से भी भाग जाता है क्या और से नहीं जाता, तो एक हम अभाज्य संख्या मान के चल रहे हैं एक बार, ठीक है, मान रहे हैं। उसके बाद अगर देखा जाए दो, दो भी किसी और से भाग नहीं जाता, तीन, तीन भी नहीं जाता, लेकिन चार, चार तो जाता है भाई, दो से भाग दोगे चार में चार तो जाता है। नेक्स्ट देखें पाँच, पाँच में भी भाग नहीं जाता। तो हमारे अनुसार ये चारों के चारों क्या होनी चाहिए, अभाज्य संख्या। और यहीं पर हम गलती कर बैठते हैं, क्योंकि हमारी मैथ, मैथ्स जो है वो क्या कहती है कि जो संख्या एक है वो ना तो भाज्य है और ना अभाज्य। आज तक कोई बता ही नहीं पाया कि एक जो है वो भाज्य या अभाज्य। तो इसको आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे दो हजार रुपये का नोट डाल के लिख लो कि संख्या एक जो है वो ना तो भाज्य है ना अभाज्य है। यानी अगर आपको कह दिया कि जी पासा, पासा फेंका गया है और अभाज्य संख्या आने की कौन-कौन सी संभावनाएं हैं, तो आप कहेंगे या तो दो आ सकता है, या तो तीन आ सकता है, या तो पांच आ सकता है, एक तो आ ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि वो तो क्या है, भाज्य है क्या? नहीं, ना तो भाज्य है ना अभाज्य है। अगर भाज्य कह दे तो कौन सी संख्या है, देखो जरा, वैसे तो भाज्य वाला पूछेगा नहीं, ठीक है। भाज्य कह दे तो कौन सी है, चार और छह है। एक को भाज्य नहीं कहना है, एक ना तो भाज्य है ना अभाज्य है, इसका तो अपने गारंटी नहीं लेते हैं कि भाज्य है या अभाज्य है, ठीक है। तो पासे, एक पासा जब फेंका जाता है तो इस टाइप की जितनी भी संभावनाएं हैं उनकी डिस्कशन हम कर चुके हैं। अच्छा, और पूछ लिया जाए छः से कम छः से ज़्यादा, तो वो तो आप बता ही दोगे। छः से कम कौन कौन सी संख्याएं हैं आप बता दोगे, वो तो पहली क्लास वाला भी बता देगा, पाँच चार तीन दो एक छः से कम है, और छः से ज़्यादा अरे भाई कोई नहीं है, ठीक है। छः से ज़्यादा तो कोई हमें दिखाई नहीं दे रही, पासा फेंका है कभी छः से ज़्यादा आया ही नहीं, ठीक है। ये तो हमारी जो टास्क था वो कंप्लीट हो गया कि एक पासा फेंके तो क्या आता है, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट हमें क्या करना है कि अगर दो पासे, दो पासे एक साथ फेंके जाए तब क्या क्या आएगा। ये क्वेश्चन मेरा तो फेवरेट क्वेश्चन है और आपका भी बनने वाला है, क्योंकि इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो एक बड़े वाला मेथड करेंगे और फिर एक ट्रिक करेंगे छोटी सी, ठीक है। आप बिल्कुल भी घबराइए मत कि आज हम क्वेश्चंस नहीं कर रहे हैं, टेंशन मत लो, युद्ध तो लड़ा जाएगा, लेकिन ये तो हम क्या कर रहे हैं, युद्ध से पहले तलवारबाजी सीख रहे हैं, ठीक है। चलिए, दो पासे जब फेंके जाते हैं तो देखिएगा पहले पासे पर एक फिक्स कर दो कि अगर पहले पासे पर एक आ गया तो दूसरे पासे पर एक भी आ सकता है, दूसरे पासे पर दो भी आ सकता है, दूसरे पासे पर तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है और छः भी आ सकता है। अब ज़रूरी है क्या पहले पासे पर एक ही आएगा? पहले पासे पर अगर दो आ गया तो भी यही परिणाम बनेंगे। हो सकता है कि दूसरे पे दो आए, दो और तीन आ जाए, दो और चार आ जाए, दो और पाँच आ जाए, दो और छः आ जाए, ठीक है। इसके बाद पहले पे तीन आया तो दूसरे पे दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पाँच आ सकता है, छः आ सकता है, ठीक है। ये सिर्फ हम लिख रहे हैं, उछालना तो हमें पासा है, कोई भी एक ही आएगा, लेकिन हमें तो देखना है ना कि कौन कौन से आ सकते हैं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, प्रायिकता। प्रायिकता का मतलब क्या होता है, चांस, कितने आने के चांसेस हैं वही तो देखे जाते हैं, तो सबका चांस है, तो कौन कौन से आ सकते हैं उनकी हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो चार और एक आ सकता है, चार दो, चार और तीन आ सकते हैं, चार कोमा चार आ सकते हैं, चार कोमा पाँच आ सकते हैं, चार कोमा छः आ सकते हैं। उसके बाद पाँच कोमा एक, पाँच कोमा दो, पाँच कोमा तीन, पाँच कोमा चार, पाँच कोमा पाँच आ सकता है और पाँच कोमा छः आ सकता है। उसके बाद अगर पहले पे छः आ जाए तो भी छः कोमा दो आ सकता है, छः कोमा तीन आ सकता है, छः कोमा चार, छः कोमा पाँच और छः कोमा छः आ सकते हैं। अब अगर ऐसा पूछ लिया गया कि कोई भी संख्या पूछ ली गई, जैसे दो कोमा चार आने की प्रायिकता, तो आप कैसे बताओगे? तो सिंपल सी बात है, इसके अंदर आप कह दोगे कि दो कॉमा चार एक बार आ रहा है बस, ठीक है, सिंपल साधारण सी बात हो गई, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अगर पूछ लिया जाए टोटल परिणाम कितने बन रहे हैं, तो आप क्या करोगे, छः ऐसे और छः ऐसे, छः गुणा छः छत्तीस बन रहे हैं, तो ये टोटल परिणाम कितने हैं, तो आप कह दोगे टोटल परिणाम हमारे छत्तीस बन रहे हैं, ठीक है। टोटल छत्तीस है हमें पता चल गया, लेकिन इसका भी अभी एनालिसिस करना बाकी है। इसका एनालिसिस करने में क्या बाकी है, तो देखो आपसे वो ऐसे नहीं पूछेगा कि एक कॉमा एक कितनी बार आ रहा है, वो आपसे पूछेगा कि आपने दो पासे लगातार फेंके, फेंक दिए जी, दो पासे फेंके हैं, दोनों पासों पर जो अंक आए हैं उन दोनों का योग दो आ जाए, ऐसे कितने संभावनाएं हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दो पासे फेंके यानी दो संख्याएं, तो ये आपके सामने जो जो लिखा पड़ा है उसमें ये देखो कि किन दो का योग दो आ रहा है। तो आपने देखा यहाँ पे एक और एक का योग क्या बन रहा है, दो, यानी इसका योग कितना आएगा, दो आएगा, ठीक है जी। अगर तीन वाले पूछ ले तो देखो ये दोनों ही क्या देते हैं, योग तीन देते हैं। देखो एक और दो तीन, दो और एक तीन, ठीक है, तो ये दोनों तीन वाले हो गए।
अगर इन तीनों को देखा जाए तो यहाँ पे पासों पर जो संख्याएं आ रही हैं, पहले पासे पर एक, दूसरे पासे पर तीन, या फिर पहले पासे पर दो, दूसरे पासे पर दो, या फिर पहले पासे पर तीन, दूसरे पासे पर एक, तो इनका योग कितना हो रहा है? चार। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ऐसी कितनी संभावनाएं हैं कि दो पासे फेंके जाएं और योग चार आ जाए, तो आप कह दोगे एक, दो और तीन संभावनाएं हैं। तो ऐसे ही आपको क्या कर रहे हैं, इनको तिरछे तिरछे काटते जाना है और इस तरह से ये बढ़ाते जाना है। इनका योग पाँच आएगा। देखो चार और एक पाँच, तीन और दो, दो और तीन, एक और चार, ठीक है, इस तरह से। तो इनको जो है आप इस तरह से मिला दीजिए, कितने हो गए? छः परिणाम हो गए। गिन लो, एक दो तीन चार पाँच, माफ़ कीजिएगा, ढंग से गिनते हैं इसको, देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर एक है, ठीक है, ये तो हमने क्या कर लिया कि हमने यहाँ पर तो संख्याएं दिखा दी हैं, ठीक है, कि कितना योग आएगा। तो देखो जो दो योग वाली है वो एक संख्या है, तीन योग वाली दो संख्याएं हैं, ठीक है। योग यहाँ पर देखते जाते हैं, तीन और एक, दो और दो, एक और तीन, चार योग बन रहे हैं, लेकिन संभावनाएं कितनी है या संख्याएं कितनी है, तो तीन है, ठीक है। अब देखिएगा पांच योग आ जाए इसके लिए चार संभावनाएं हैं, छह योग आ जाए इसके लिए पांच संभावनाएं हैं, छः और एक सात, पाँच और दो सात, चार और तीन सात, तीन और चार सात, पाँच और दो सात, और उसके बाद छः और एक सात, तो सात आ जाए ऐसी कितनी संभावनाएं हैं, छह संभावनाएं हैं। उसके बाद देखिएगा योग तो आगे बढ़ता जाएगा, छः और दो आठ, तो आठ आने वाली कितनी है देखिएगा, बढ़ता गया यहाँ तक, उसके बाद वापस से घटना शुरू हो गई, देखो एक दो तीन चार पाँच, तो आठ योग आ जाए इसके लिए कितनी संभावनाएं हैं, पांच संभावनाएं हैं। उसके बाद नौ, नौ वाले देखो छः और तीन, पाँच और चार, चार और पाँच, तीन और छः, तो इसके लिए संभावनाएं देखो कितनी है, एक दो तीन चार, तो ये हो गई चार, ठीक है। उसके बाद देखो दस, छः और चार दस, पाँच और पाँच दस, चार और छः दस, तो दस आ जाए योग इतनी, ये कौन सी संभावनाएं हैं या कितनी संभावनाएं हैं, तीन संभावनाएं हैं। उसके बाद ग्यारह योग वाली दो संभावनाएं हैं और उसके बाद बारह योग वाली एक संभावना है। अच्छा, एक आपके एग्जाम में ना क्वेश्चन आता होता है कि दो पासों को फेंका गया, दोनों पासों पर जो संख्याएं आई हैं उनका योग तेरह या चौदह आ जाए, ऐसी कौन सी संभावनाएं बनेंगी या कितनी संभावनाएं बनेंगी। तो यहाँ पे देखो कहीं भी योग आपको देखो मैक्सिमम इधर जा रहा था, इधर मैक्सिमम कहाँ तक आया, छः और छः, छः और छः का योग कितना हो गया, बारह। इससे ज़्यादा आ सकता है क्या? तो आप कह देंगे बिल्कुल नहीं। जो हाँ कह रहे हैं, हे भगवान मुझे ऑनलाइन थप्पड़ मारने की क्या दे दे, शक्ति दे दे, और मैं उन बच्चों को समझा पाऊँ कि जब छः और छः मैक्सिमम है, बारह मैक्सिमम है, तो उसके बाद तेरह आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। तो मैक्सिमम कितना आएगा, तेरह आएगा। अगर वो पूछ ले कि दोनों का योग एक आ जाए, इसके लिए संभावनाएँ कितनी होगी? दोनों का योग एक आ जाए तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्या आ रहा है, एक और एक दो आ रहा है, दो से कम तो योग आ ही नहीं सकता। पासे पर दो सीटें पड़ी हैं, यानी दो पासे उछाले गए हैं, कम से कम नंबर कितने आ सकते हैं, तो एक और एक आ सकते हैं, दोनों का योग कितना हो गया दो, दो से कम तो योग आ ही नहीं सकता और बारह से ज़्यादा आ ही नहीं सकता। तो अगर दो से कम पूछ ले, बारह से ज़्यादा पूछ ले, तो आप कह देना कोई भी संभावना यहाँ पर नहीं बनने वाली है। तो यहाँ पर ट्रिक क्या थी, ट्रिक सिंपल आपको दिखाई दे रही है। देखो पहले तो एक दो तीन चार पाँच तक जाएगी, कहाँ तक जाएगी, छः तक, और फिर वापस से कम होना शुरू हो जाएगी, पाँच चार तीन दो एक, ठीक है। और क्या करना है, और ये करना है कि आपको इस चीज़ को अच्छे से लिखना है। देखिएगा कि अगर संभावनाएं पूछ ली जाएं तो योग देखो क्या आ सकता है, या तो दो आ सकता है, या तो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। और उसके बाद क्या कर लो, सात के बाद क्या कर लो कि आठ जो है आगे लिखो ही मत। कैसे नहीं लिखो, देखिएगा यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि देखिएगा दो आने की संभावनाएं कितनी है, तो एक एक कम करते जाओ, दो, चार आने की तीन, पाँच आने की चार, छः आने की आप कह दोगे पाँच और सात आने की छः। उसके बाद अगर वापस से कह दूँ कि आठ आने की, तो आठ यहाँ पे आ जाएगा, आठ नौ दस ग्यारह और बारह, तो इनकी संभावनाएं भी इतनी ही आएंगी। तो ये शॉर्ट सा मेथड आपको क्या करना है कि इस तरह से संख्याएं लिखनी है, इस तरह से संख्याएं लिखनी है और सात के आगे छः लगा देना है। तो ये सिर्फ इतना सा नोट कर लो तो आपका ये काम जो है ना, ये आपको वहाँ पे लिखना नहीं पड़ेगा, इतना सारा एग्जाम में करना नहीं पड़ेगा। सिंपल एक शॉर्ट ट्रिक है, दो से शुरू करो बारह तक जाना है, दो से लेकर के सात तक और इधर से बारह से शुरू कर दो उल्टी गिनती, ठीक है। तो दो तीन चार पाँच छः तक पहुँचोगे, इधर से बारह ग्यारह दस नौ आठ तक पहुँचोगे और सात बीच में आ जाएगा, और इधर से एक दो तीन चार पाँच और छः तक, ठीक है। तो ये हो गई इसकी संभावनाएं कि दो एक बार आएगा, बारह भी एक बार आएगा, तीन दो बार आएगा, ग्यारह भी दो बार आएगा, चार तीन बार आएगा, दस भी तीन बार आएगा, पाँच चार बार आएगा, नौ भी चार बार आएगा, छः पाँच बार आएगा और आठ पाँच बार आएगा, सात छः बार आएगा। आप कहोगे बस करो, मैं समझ आ गया, बस अच्छे से दिमाग में बैठ गया, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। पासे वाला कंसेप्ट भी आपने समझ लिया। उसके बाद कौन से क्वेश्चन बचते हैं, तो उसके बाद क्वेश्चन बचता है बस एक, कौन सा, ताश वाला। क्योंकि कुछ बच्चे तो क्या करते हैं, ताश के पत्ते कुछ बच्चों ने देखे होते हैं और कुछ बच्चों ने नहीं देखे होते हैं, ठीक है। तो देखिए हम सारे जो है सभी पत्ते जो हैं ताश के, उन सभी को थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिएगा यहाँ पर हम देखते हैं ताश की गड्डी।
ताश की गड्डी, ठीक है। टेंशन मत लीजिए, अगर एक बार आपने इस चीज़ को कर लिया ना तो क्वेश्चन 25 के 25 क्वेश्चन जो है ना आप धड़ाधड़ लगा दोगे, एक भी क्वेश्चन बीच में नहीं अटकेगा। बस आपको ये चीज़ें जो बेसिक हमारा चल रहा है, उसके बाद प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता का एक फॉर्मूला, दो ही चीज़ें चाहिए होती हैं। अगर ये दो चीज़ें आपके, वो कहते हैं ना कि जब आपके पास धनुष और बाण होता है तो उसके बाद आगे चाहे कितनी भी बड़ी महाभारत की सेना क्यों ना खड़ी हो, आप क्या कर सकते हो, जीत सकते हो। तो वैसे यहाँ पर है कि ताश की गड्डी के बारे में हम यहाँ पर समझने वाले हैं। देखिएगा, ताश की गड्डी में बावन पत्ते होते हैं। टोटल पत्ते कितने होते हैं तो आपने कह दिया बावन पत्ते होते हैं, ठीक है। नहीं पता ताश की गड्डी के बारे में, टेंशन मत लीजिए, सब समझ आएगा यहाँ पर, ठीक है। आपने एक बार भी ताश की गड्डी नहीं देखी है, ये जो है यहाँ पर माना जा रहा है। मैंने मान लिया कि आपने कभी ताश का एक भी पत्ता नहीं देखा, ठीक है, फिर भी आपको यहाँ समझ आने वाला है कितने पत्ते हैं, क्या कुछ है, सब कुछ, ठीक है। देखिएगा, बावन पत्ते होते हैं, बावन पत्तों में से आधे आधे कर दो, छब्बीस पत्ते तो क्या होते हैं, कौन सा कलर दिखाई दे रहा है, रेड कलर दिखाई दे रहा है। और 26 पत्ते ही किसके होते हैं, तो आप कह देंगे 26 पत्ते कौन सा कलर, ब्लैक दिखाई दे रहा है। तो 26 पत्ते ही तो क्या होते हैं, लाल होते हैं, और 26 पत्ते ही क्या होते हैं, काले होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद 26 पत्ते भी आगे तेरह तेरह पत्तों में बंटे होते हैं, 26 पत्ते भी आगे तेरह तेरह पत्तों में बंटे होते हैं। तेरह पत्ते ही तो होते हैं पान के, और तेरह पत्ते ही होते हैं किसके, ईंट के। आपने देखा होगा ऐसा जो निशान होता है ना, ऐसा जो निशान होता है वो होता है ईंट का निशान, ठीक है। ईंट के निशान के कितने पत्ते होते हैं, तेरह पत्ते। और इस तरह से जो निशान होता है ये होता है जैसे पान का पत्ता होता है ना, तो ये होता है पान के पत्ते का निशान। तेरह ही ये पत्ते होते हैं और तेरह ही वो पत्ते होते हैं, ठीक है। कौन से, तो तेरह पत्ते पान के, तेरह पत्ते ईंट के। रेड कलर में टोटल कितने पत्ते, छब्बीस पत्ते। उसके बाद काले पत्तों की बात करते हैं, काले पत्तों की बात करें तो देखिएगा तेरह पत्ते तो होते हैं, तेरह तेरह होते हैं काले भी, तेरह पत्ते तो होते हैं आपके हुक्म के। किसके, हुक्म के। और हुक्म का निशान आपने देखा होगा, जैसे पीपल जो वृक्ष होता है उसका जो पत्ता होता है ना, इस तरह का निशान उस पर होता है, ठीक है। ये बीच में से ब्लैक होता है, ठीक है। तो ये होता है हुक्म के पत्ते का निशान, लगभग इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हुक्म का पत्ता, ठीक है। कितने पत्ते होते हैं, तेरह पत्ते। कौन कौन से होते हैं उनकी भी बात हम करेंगे, टेंशन मत लीजिए। ये है हुक्म का निशान और तेरह पत्ते इसके होते हैं। ऐसे ही तेरह पत्ते होते हैं किसके, चिड़ी के, चिड़ी के। और चिड़ी का निशान कैसा होता है, ऐसा जो बचपन में हम पेड़ बनाते थे ना, कुछ वैसा निशान, ठीक है।
ऐसा निशान। तो ये निशान आपने अगर कभी भी ताश के पत्ते देखे होंगे, थोड़े बहुत आगे से नहीं तो पीछे से तो देखे ही होंगे, ठीक है। तो ये जो पत्ते होते हैं उनमें चार ही टाइप के पत्ते होते हैं। ये जो एक्स्ट्रा पत्ते होते हैं जोकर वगैरह, उन सभी को निकाल के बात कर रहे हैं हम, ठीक है, क्योंकि खेला तो इन्हीं पत्तों से जाता है। चलिएगा, ये हो गए छब्बीस पत्ते, तेरह पत्ते पान के, तेरह पत्ते ईंट के, तेरह हुक्म के और तेरह किसके, चिड़ी के। अब इन तेरह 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 में भी सेम पत्ते होते हैं। तो अब बात आती है कि तेरह पत्ते पान के, तेरह पत्ते ईंट के, तेरह पत्ते हुक्म के और तेरह पत्ते चिड़ी के। तो ये तेरह पत्ते भी अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये पत्ते तेरह जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिएगा तेरह पत्ते, देखिएगा वही तेरह पत्ते पान में होंगे, वही तेरह ईंट में होंगे, वही हुक्म में होंगे और वही चिड़ी में होंगे, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले होता है इक्का, एक इक्का पान का, एक ईंट का, एक हुक्म का, एक चिड़ी का। तो टोटल इक्के कितने हो गए, चार हो गए, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, उसके बाद दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, इस तरह से दस पत्ते तो ये हो गए, ठीक है, इक्का। और उसके बाद देखिएगा कि जो है दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, यहाँ तक संख्याएं लिखी हुई होती हैं, ठीक है। यही दस पत्ते पान के, ईंट के, हुक्म के और चिड़ी के सभी प्रकार के दस दस पत्ते होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर देख लिया जाए कि तीन पत्ते और होते हैं, कौन से, तो उसके ऊपर लिखा होता है के, क्यू और जे। के का मतलब होता है किंग, जिसको हम क्या कहते हैं, बादशाह भी कहते हैं, ठीक है। तो बादशाह कितने होते हैं, चार, एक पान का, एक ईंट का, एक हुक्म का, एक चिड़ी का। उसके बाद क्यू, क्यू का मतलब होता है क्वीन, जिसको आप क्या कहते हो, बेगम कहते हो, ठीक है। और उसके बाद जे, जे का मतलब होता है जैक, जे ए सी के, जैक, ठीक है, ये होता है जैक। इसका मतलब होता है गुलाम, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, गुलाम। तो ये तीन पत्ते, तो ये तेरह पत्ते हो गए टोटल। ये तेरह पत्ते पान के होंगे, ईंट में भी ये तेरह पत्ते होंगे, हुक्म में भी ये तेरह पत्ते होंगे और चिड़ी में भी ये तेरह पत्ते होंगे। ये चीज आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब एक बादशाह को उठा के समझ लेते हैं, देखिएगा बादशाह को उठा के समझ लेते हैं। बादशाह पूछ ले, बेगम पूछ ले, गुलाम पूछ ले, कुछ भी पूछ ले, वो इससे समझ आ जाएगा, ठीक है। अगर हमसे पूछ लिया जाए कि टोटल कितने बादशाह होते हैं, तो आप कितने बताओगे, आप कह दोगे एक पान में होता है, एक ईंट में होता है, एक हुक्म में, एक चिड़ी में। तो टोटल कितने हो गए, चार बादशाह हो गए। लाल कलर के बादशाह कितने होंगे, तो दो लाल कलर के बादशाह होंगे और दो काले कलर के बादशाह होंगे, ठीक है। पान का बादशाह एक होगा, ईंट का बादशाह एक होगा, हुक्म का बादशाह एक होगा और चिड़ी का बादशाह एक होगा। इसी तरह से बादशाह की जगह आप चाहे कोई भी पत्ता ले लो, इस तरह की थीम आपकी बनती हुई आपको दिखाई देगी, ठीक है।
तो चलिएगा अब हम बात करेंगे किसकी, प्रायिकता के फॉर्मूले की, यानी अब अपना जो आखिरी हथियार है वो हमें लेना है। तो देखिएगा बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है कि मान लीजिए कोई ए घटना घटित होती है, ए घटना के घटित होने की प्रायिकता बताइए, या ए घटना में किसी विशेष परिणाम के आने की प्रायिकता, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि मान लो कोई घटना घटित हुई और ए आने की प्रायिकता आपको पता करनी है, तो आप इसको क्या लिखोगे कि ए के आने की प्रायिकता, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, ठीक है। तो ये हो गया ए की प्रायिकता का निशान, ठीक है, आप ये कह सकते हो उसका चिन्ह है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या होगा, या फिर इसको आप ये भी कह सकते हो प्रायिकता, सिंपल ऐसे भी लिख सकते हो, या ए आने की प्रायिकता इस सिंबल से भी दिखाई जा सकती है, इस चिन्ह से दिखाई जा सकती है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है कि नीचे तो लिखे जाते हैं घटना के कुल संभावित परिणाम और ऊपर लिखे जाते हैं अनुकूल परिणाम, ठीक है। तो ऊपर तो क्या होते हैं, जो अनुकूल हों, क्या हो, अनुकूल परिणामों की संख्या। ऊपर तो क्या आएगी, अनुकूल परिणामों की संख्या। ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है ये फॉर्मूला, ठीक है। और वैसे याद रखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इतनी बार इतनी बार ये फॉर्मूला लिखोगे आप, 25 क्वेश्चन में 25 बार ये फॉर्मूला लिखोगे तो आपको याद हो जाएगा। ऊपर क्या आएगी, अनुकूल परिणामों की संख्या, और नीचे क्या जाएगा, नीचे आ जाएगा कुल संभावित परिणामों की संख्या, कुल संभावित परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या, ठीक है। हमने जो अभी इतना लंबा चौड़ा डिस्कशन किया था ना, वहाँ पर हमने कुल संभावित परिणामों की संख्या का पता लगाया था। एक सिक्का, दो सिक्के, तीन सिक्के, उसके बाद पासे उछाले, एक पासा, दो पासा, और उसके बाद ताश की गड्डियाँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या सीखा कि टोटल जैसे देखा जाए ताश की गड्डियाँ कितनी होती हैं, बावन होती हैं। एक पासा उछाला जाए तो टोटल परिणाम कितने आते हैं, तो आप कह देंगे छः आते हैं। दो पासे उछाले जाएँ तो छत्तीस परिणाम आ रहे थे। वैसे ही सिक्के के अंदर देखा, एक सिक्का उछाला गया तो टोटल परिणाम दो, दो सिक्के उछाले तो चार, तीन सिक्के उछाले तो आठ आ रहे थे। तो वो कहाँ आएँगे, कुल संभावित परिणामों में आएँगे। और अनुकूल परिणामों की संख्या हमें ऊपर लिखनी है तो वो हो जाएगा हमारा प्रायिकता का फॉर्मूला। अब ये चीज ऐसे समझ में नहीं आने वाली, इसको हम एक क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं। जैसे क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कहता है कि मान लीजिए आपने क्या उछाला, एक सिक्का उछाला, ठीक है। चलिए क्वेश्चन ऊपर लिखते हैं। क्वेश्चन क्या कहते हैं हमारा, क्वेश्चन कहता है कि आपने एक सिक्का उछाला, क्या उछाला, सिक्का। भी मैच खेल रहे हो क्रिकेट का, कौन बैटिंग करे, कौन सी टीम पहले बॉलिंग करे, इसका निर्णय कैसे किया जाता है, सिक्का उछाल के। आपने सिक्का उछाला, टॉस किया, तो उसमें हेड के आने की प्रायिकता बताओ। तो आप क्या करोगे कि जी सिंपल सी बात है, सिक्का उछाला है तो दो ही परिणाम आ सकते हैं, या तो हेड या तो टेल। अनुकूल परिणाम क्या है, हेड है। तो आपने यहाँ पे देख लिया कि अगर हमें हेड आने की प्रायिकता देखनी है, किसकी? हेड आने की प्रायिकता, किसकी प्रायिकता पूछी हमसे? हेड आने की। तो हेड आने की प्रायिकता हम कैसे निकालेंगे? अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणाम कितना? एक ही तो है, टोटल परिणाम कितने? दो। तो एक तो है अनुकूल परिणाम और टोटल परिणाम या तो हेड या तो टेल, तो टोटल परिणाम है दो। तो ये हो गई हमारी प्रायिकता हेड आने की कि एक बटा दो आएगा। चलिए इससे भी नहीं समझ आया तो एक पासे वाला कंसेप्ट ले लेते हैं या पासे वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक पासा फेंका गया, एक पासा फेंका गया, ठीक है, क्या फेंका है हमने? पासा फेंका है। पासा फेंका है तो मुझे आप बताइए कि विषम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी। तो इसके लिए देखो टोटल परिणाम कितने होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, तो टोटल परिणाम एक दो तीन चार पाँच छः, छः टोटल परिणाम हो गए। अब उसने क्या कहा, विषम संख्या आने की प्रायिकता, तो विषम संख्या के लिए अनुकूल परिणाम, देखो पासा फेंका तो टोटल परिणाम ही आ गए, लेकिन विषम संख्याएं कितनी आएंगी, एक तीन और पाँच। तो देखिएगा विषम संख्या आने की प्रायिकता कैसे ज्ञात करेंगे, तो हम कह देंगे कि विषम संख्या, देखिएगा विषम संख्या आने की प्रायिकता कितनी होगी, तो देखो विषम संख्या आने के अनुकूल परिणाम कितने हैं, विषम संख्या एक दो और तीन, तो अनुकूल परिणामों की संख्या तो हो गई तीन, और टोटल परिणाम कौन कौन से आ सकते हैं, तो टोटल परिणाम एक दो तीन चार पाँच छः, छः परिणाम आ सकते हैं, तो तीन बटा छः, इसको काट देंगे, पूरा सॉल्व करके दिखाएंगे एक बटा दो। तो विषम संख्या आने की प्रायिकता कितनी है, एक बटा दो है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई ना कि अनुकूल परिणाम वो हमें जो कंडीशन बोलेगा, जैसे उसने कहा कि पासा उछाला गया है, पासा उछाला गया तो छह कंडीशंस आ सकती है, वो तो हो जाएंगी कुल संभावित परिणाम। और अगर विषम संख्या बोल दिया कि विषम संख्या की प्रायिकता ज्ञात करो, तो ऐसे में अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी हो जाएगी, एक दो और तीन, यानी विषम संख्याएं जितनी है उतने अनुकूल परिणाम हो जाएंगे। तो ये था हमारा प्रायिकता का फॉर्मूला कि जो भी वो हमें कंडीशन बोलता है, पासा बोलता है, सिक्का बोलता है, ताश की गड्डी बोलता है, तो ऐसे में कुल संभावित परिणाम नीचे आ जाएंगे और जो उसने कंडीशन बोली है वो हो जाएगा अनुकूल परिणामों की संख्या। ठीक है, तो ये हमारा प्रायिकता का फॉर्मूला है। फॉर्मेट क्या रहेगा क्वेश्चन करने का वो हम हमारे नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे, जहां पर हम 25 क्वेश्चन और एग्जाम्पल्स इस चैप्टर के, क्योंकि 15.1 ही तो प्रश्नावली है हमारी, तो वहां पर हम इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन हैं और इसके साथ जो एग्जाम्पल्स है वो वहां पर कंप्लीट करने वाले हैं। तो आज की क्लास में हमने क्या किया, आज की क्लास में हमने जो हमारा चैप्टर नंबर 15 है उसके लिए जंग के मैदान में उतरने के लिए हमारे हथियार जो है वो हमने समेट लिए, हथियार जो है वो तेज कर लिए। ठीक है, अब बस करना कुछ नहीं है, मैदान में उतरना है और हमारी जो, अ, जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको नस्त नाबूद कर देना है। ठीक है, तो इसी के साथ स्टूडेंट्स आज की क्लास हम कंप्लीट कर रहे हैं। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए all the best for your self studies.